नमस्कार मैं हूँ आपके साथ सपनादारों स्वागत आपका हमारी चैनल स्पोर्ट्स आर पर अभी न जाओ छोड़कर ये दिल अभी भरा नहीं महेन सिंग धोनी के सन्यास के खबरों के बीच एक सुकून देने वाली खबर सामने आई है हर तरब धोनी के सन्यास को लेकर खबरे थी और उस बीच धोनी के ही किसी खास ने इस सस्पेंस को तोड़ दिया है कि धोनी सन्यास लिंगे या फिर नहीं जो लोग सोच रहे थे धोनी का आईपेल का ये आखरी सीजन है जो ये सोच रहे थे कि लंबे बालू वाला साथ नमबर जरसी पहने वो लड़का अपने पुराने अंदास में क्रिकेट को हमीशा के लिए अलविदा कह देगा तो आपका ये सोचना गलत साबित हो सकता है जी हाँ ऐसा हम नहीं कह रहे हैं बलकि ऐसा कहना है धोनी के एक खास दोस्त का जिसके बयान ने धोनी के सन्यास की अटकलू पर कही ने कही पोन विराम लगा दिया है वैसे तो धोनी को लेकर हर साल यही खबर आती रहती है कि धोनी का ये आख्री आईपिल सीजन हो सकता है लेकिन हर साल ये खबर जूटी साबित होती है क्योंकि महेन सिंग धोनी हर बार एक और आईपिल सीजन की तरफ कदम बढ़ाते है धोनी अक्सर कहते हैं मैंने अपने सन्यास को लेकर नहीं सोचा है ना ही इस पर बात की है ये आप लोगों का मानना है कि मैं सन्यास ले रहा हूँ साल 2023 में महिन सिंग धोनी ने अपने सन्यास को लेकर चुपपी तोड़ी थी और कहा था कि में अपने दर्शकों के लिए अपने फैंस के लिए आईपिल का एक और सीजन खेलोंगा और ऐसा हुआ आईपिल 2024 में एक बार फिर महिन सिंग धोनी अपना जर्वा बिखेर रहे हैं बस फर्क यह है कि धोनी इस बार कप्तान नहीं है आईपिल 2024 के शुरुआत से पहले धोनी ने अचानक CSK की कप्तानी छोड़ दी थी और रितुराज गायकवार को CSK की कप्तानी तक से यही अटकले थी कि धोनी अब इस साल आईपिल के बाद सन्यास ने लिंगे हर कोई यही मान के चल रहा था कि आईपिल 2024 का फाइनल मुकाबला चेननाई में है और CSK फाइनल में जाएगी और धोनी वहाँ अपने सन्यास का एलान करेंगे और अगर CSK फाइनल में नही सबात से इंकार कर दिया रहना इंदेनों आईपिल में कॉमेंटरी कर रहे है और उस दौरान उन्होंने कहा है कि धोनी आईपिल 2025 भी खेलिंगे कॉमेंटरी के दौरान आरपी सिंग ने सवाल किया था कि धोनी का ये आखरी सीजन हो सकता है आपका क्या कहना है जिसके जवा खेलिंगे रहरा के इस एक शब्द ने इस एक कॉमेंट ने सोशल मीडिया पर चर्चा तेस कर दी है कि धोनी खेलिंगे आईपिल 2025 में भी बोलने मिलेगा देखो धोनी फिर मार रहा है धोनी की साल 2004 वाली जलक आईपिल 2024 में भी दिख रही है वही अंदास वही जजबा वह रुद्बा आज भी धोनी के बल्लेबाजी में दिखता है आज भी धोनी वही धोनी है जो विकेट के पीछे से मैच पलट देते थे जिसका नाम ही काफी होता है विपक्षी टीम में खौफ पैदा करना जिस तरह धोनी चौके और चखकों के बरसात कर रहे हैं उसे देखकर एक बाद फिर कहा जा रहा है अरे माही छोड़ो ये सन्यास वन्यास की बाते टीम इंडिया में वापसी करो और टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जिता दो फैंस का कहना गलत भी नहीं है साल 2013 के बाद भारती क्रिकेट टीम में ट्रॉफी का सूखा पड़ा है साल 2019 या साल 2023 भारत और भारती फैंस के सपने हर बार टूटे हैं टीम भले ही कितनी मजबूत क्यों न हो खिलाड़ी भले ही अपनी जीजान लगा दें लेकिन धोनी जैसी किसमत किसी के पास नहीं है खैर अब देखना होगा धोनी के एक बार फिर आईपिल का एक और सीजन यानि की साल 2025 का आईपिल खिलेंगे रहना की बातों से आपको क्या लगता है कॉमेंट करके ज़रूर बताएं